Hello friends, welcome to our channel AC technical. दोस्तों, डाइकिन ने 2024 की अपनी नई सीरीज लॉन्च कर दी है। ये देखिए दोस्तों, ये सारे के सारे मॉडल्स हैं, सारे के सारे मॉडल उन्होंने लॉन्च कर दिए हैं। उन्होंने दिखा दिया है कि 2024 में कौन-कौन से मॉडल आने वाले हैं, क्या-क्या उनमें बेनिफिट मिलने वाला है, किस तरह की क्वालिटी वो देने वाले हैं। तो दोस्तों, मैं एक-एक करके आपको सारे के सारे मॉडल दिखाऊंगा, एक-एक करके बताऊंगा कौन-कौन सी सीरीज उन्होंने स्टार्ट की है। जैसा कि अभी आपने देखा, इन्वर्टर सीरीज है, नॉन इन्वर्टर सीरीज है, हॉट एंड कोल्ड सीरीज है। उसके अलावा दो मॉडल ऐसे हैं, दो सीरीज ऐसी है जो कि उन्होंने नई लॉन्च की है। ये देखिए F T K C forty eight, ये नई सीरीज है, 2024 का नया एसी है। ये हॉट एंड कोल्ड सीरीज है। इसके अलावा एक सीरीज और है, वो है F T H F, F T H F fifty, ये भी नई सीरीज है जो कि 2024 की सीरीज है। ये देखिए दोस्तों, सारे के सारे मॉडल, सारी की सारी सीरीज आज की वीडियो में आपको दिखने वाली है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही वीडियो मैं आपके लिए हमेशा लाता रहता हूँ। नए नए सीरीज, नई नई अपडेट, नई नई नॉलेज, हर चीज़ से रिलेटेड, एसी से रिलेटेड कोई भी नॉलेज होगी आपको मिलेगी सिर्फ और सिर्फ AC Technical पे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बताते हैं कि कौन कौन सी सीरीज है, उसमें क्या क्या बेनिफिट है, क्या क्या उन्होंने फीचर दिए हैं। तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि कंपनी ने क्या क्या मीट में, जो हमारी डीलर मीट थी उसमें क्या क्या बताया है, क्या क्या उन्होंने एक्स्ट्रा बेनिफिट दिए हैं। सबसे पहले तो उन्होंने ये बात बताई कि हमने जो कॉइल है, सभी कॉइल्स पर कॉपर के पाइप्स पर जो बैंड होते हैं, राउंड बैंड होते हैं, उन पर कोटिंग की है, जिससे क्या है लीकेज होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हो जाते हैं। दूसरा दोस्तों ये देखिए, ये है non inverter series. Non inverter series है, इसके अंदर आपको एयर क्वालिटी का बहुत उन्होंने बताया है। एयर क्वालिटी आपको अच्छी मिलने वाली है, प्योर एयर मिलने वाली है, जर्म्स फ्री एयर मिलने वाली है। उसके लिए उन्होंने डिवाइस लगाया है जो कि बैक्टीरिया को 90% रिमूव कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, मशीन के अंदर ही है जो कि 90% रिमूव हो जाते हैं, जिससे प्योर एयर आपको मिलती है। जो कोटिंग है वो एंटी कोरोजन कोटिंग है, एंटी कोरोजन कोटिंग है, जिससे क्या है, एक तो जंग नहीं लगता है, रस्ट नहीं लगता है, दूसरा लीकेज होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। तीसरा, इनके जो एसी हैं उन सभी एसी के अंदर P M two point five filter आपको मिलने वाला है। ये देखिए दोस्तों, 54 डिग्री तक कंपनी कहती है आप एसी को चला लीजिए। एयर क्वालिटी की बात कर रहे हैं, एफिशिएंसी की बात कर रहे हैं, टेन प्लस फाइव ईयर्स की वारंटी इन्वर्टर एसी पर है। One plus five plus ten मिलेगी आपको इन्वर्टर की एसी पर और वन प्लस फाइव की मिलेगी आपको नॉन इन्वर्टर एसी पे। ये हॉट एंड कोल्ड सीरीज़ है, ये हॉट एंड कोल्ड सीरीज़ है, इसके अंदर भी आपको सारी वारंटी मिलने वाली है one plus five plus ten years की। ये देख लीजिए दोस्तों, ये हॉट एंड कोल्ड सीरीज़ है। मैंने अभी आपको नॉन इन्वर्टर भी दिखाया था। एक इनका नया मॉडल है जो कि है F T H F fifty. ये नई सीरीज आई है 2024 में, जिसमें 54 डिग्री तक ये कहती है एम्बिएंट टेम्परेचर, एम्बिएंट टेम्परेचर तक आप इसको चला सकते हैं। ट्रिपल डिस्प्ले है, auto corrosion, anti sorry anti corrosion इसकी कोटिंग है, प्योर एयर मिलेगी, जर्म्स फ्री एयर मिलेगी, P M two point five filter इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं। एक इनका फीचर आया है ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी, वो मैं आपको समझा देता हूँ। ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी पहले भी था और अब भी आ रहा है। उसमें क्या है, उसमें ये फ़ायदा आपको मिलने वाला है कि आपकी जो कॉयल गंदी हो जाती है, फ़िल्टर तो गंदे होते ही होते हैं जिसको आप साफ़ कर लेते हो, लेकिन जो कॉयल गंदी हो जाती है उसके लिए आपको मैकेनिक को बुलाने की ज़रूरत नहीं है। ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी के हिसाब से अगर आप चलेंगे तो ये 90 मिनट का एक प्रोसीजर है। 90 मिनट तक आपने क्या करना है, कुछ नहीं करना, वो मशीन अपने आप ऑटोमेटिक करेगी। सिर्फ आपने एक बार लॉन्ग प्रेस करना है ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी, उसमें लाइट ऑन हो जाएगी। उसके बाद जो एसी है, एसी क्या करेगा, एसी अपना वर्क शुरू करेगा कॉयल साफ करने का। वो एयर से मॉइस्चर लेगा, एयर से मॉइस्चर लेगा। एक घंटे का प्रोसीजर होगा जिसके अंदर कंप्रेसर जो होगा वो अपनी हाई लेवल पर, हाई कैपेसिटी पर चलना शुरू हो जाएगा और जो हाई स्पीड पे ब्लो चलेगा और कूल मोड पे एसी अपने आप चलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद उसके बाद दोस्तों एसी एक घंटे का प्रोसेस होगा, साठ मिनट का प्रोसेस होगा, जिसमें क्या है आपकी कॉयल को साफ करेगा, एयर से मॉइस्चर लेगा और उसको अच्छे से साफ करेगा कॉयल को। उसके बाद ड्राई मोड पे साठ मिनट के बाद ड्राई मोड पे चलेगा तीस मिनट के लिए। उसकी कॉयल में जितने भी वो सुखाने के लिए काम करेगा, ड्राई करने के लिए काम करेगा, वो ऑटो मोड पे होगा। आपने सिर्फ ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी का यूज़ करना है। डेढ़ घंटे का प्रोसेस है, डेढ़ घंटे के अंदर आपने एसी को बंद नहीं करना अगर आप चाहते हो कि कॉयल अपने आप साफ हो जाए। उसके अलावा दोस्तों एक फीचर आया है इंटेलिजेंट आइस। इंटेलिजेंट आइस एक फीचर है इनका नया। उसके अंदर क्या है कि मान लीजिए आपके रूम के अंदर एसी चल रहा है, आप बैठे हैं, आपका बच्चा बैठा है, आपकी वाइफ बैठी है या आपके माता पिता बैठे हैं, कोई भी बैठा है, एक्स वाई जेड, और एसी ऑन कर रखा है और सडनली क्या होता है कि उनको कोई काम पड़ता है और वो अपने रूम से उठ के चले जाते हैं और एसी को बंद नहीं करते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आईज जो इंटेलिजेंट आई है वो 20 मिनट तक ऑब्जर्व करेगा कि 20 मिनट तक रूम के अंदर किसी भी तरह की कोई भी मूवमेंट नहीं है, किसी भी तरह की कोई भी मूवमेंट नहीं है, एसी चल रहा है। तो जितना भी टेम्परेचर आपके रूम एसी का सेट था, मान लीजिए 22 डिग्री आपने सेट कर रखा था और आप रूम में से चले गए और 20 मिनट तक कोई नहीं आया है रूम के अंदर और एसी चल रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो 22 डिग्री का आपने सेट कर रखा था वो ऑटोमेटिक 24 डिग्री पे चला जाएगा। मान लीजिए 26 डिग्री सेट किया था तो वो ऑटोमेटिक 28 डिग्री पे अपने आप चला जाएगा, 2 डिग्री अपने आप बढ़ जाएगा, जिससे क्या है कूलिंग थोड़ी कम हो जाएगी, बिजली बचनी अपने आप शुरू हो जाएगी और इसका जो रिमोट जो फैन की स्पीड है वो भी हाई से लो हो जाएगी, मीडियम से लो हो जाएगी, हाई से मीडियम, मीडियम से लो, जो भी आपने सेट कर किया उसकी आधी हो जाएगी। उसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको फीचर मिलने वाला है एक बहुत ही बढ़िया, जिसमें क्या है कि आपको पावर चिल का ऑप्शन, पावर चिल का ऑप्शन आपने देखा होगा, रिमोट अगर आपके पास है डाइकिन का एसी है तो पावर चिल का ऑप्शन होता है। उसमें क्या है कि अगर आपको गर्मी लग रही है, मान लीजिए आपने 22 डिग्री टेम्परेचर पे एसी चलाया और आपको लग रही है गर्मी, या 24 डिग्री पे चलाया आपको लग रही है गर्मी, कूलिंग नहीं हो रही, तो आप पावर चिल का ऑप्शन ऑपरेट करेंगे तो पावर चिल से क्या होगा कि टेम्परेचर ऑटोमेटिक 18 डिग्री पे चला जाएगा, लेकिन वो जाएगा सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट के लिए। 20 मिनट के लिए ऑपरेट होगा, 20 मिनट तक वो टेम्परेचर 24 से उठ के सीधा 18 हो जाएगा, जो फैन की स्पीड है वो हाई हो जाएगी, आपके रूम के अंदर कूलिंग हो जाएगी। 20 मिनट के बाद जो आपने पहले सेट कर रखा था, मान लीजिए 24 डिग्री सेट कर रखा था, तो वो 24 अपने आप ही हो जाएगा। 20 मिनट के बाद आपने कुछ नहीं करना, आप भूल गए, मान लो आपने पावर चिल सेट किया, चलाया, ऑपरेशन बटन दबाया, तो वो कूलिंग तो करेगा 18 पे, लेकिन 20 मिनट के बाद आपको याद है या नहीं है उससे कोई मतलब नहीं है, वो अपने आप ही 24 डिग्री 25 डिग्री जो भी आप आपने सेट कर रखा था पहले अपने आप उस पर चला जाएगा, आपको करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आपको सीरीज़ मैं बता देता हूँ एक बार दोबारा, नॉन इन्वर्टर मिलेंगे जिसकी एक साल एसी पाँच साल कंप्रेसर की गारंटी होती है। उसके बाद हॉट एंड कोल्ड मिलेंगे, उसके बाद F T H F fifty एक सीरीज़ नहीं आई है वो मिलेगी, उसके बाद F T K C forty eight नई सीरीज़ आई है वो मिलेगी। उसके अलावा आपको इन्वर्टर एसी की सारी की सारी सीरीज़ मिलने वाली है। इनके जो एसी हैं वो 50 प्लस ही इन्होंने क्लेम कर रखा है, 50 प्लस डिग्री तक भी ये चलेंगे, कोई बावन तक, कोई चौवन तक, कोई छप्पन तक, कोई 54, कोई 52, कोई 56। ये अलग अलग मॉडल के अलग अलग फीचर आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।